नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel knowledge with Mahi पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने ईमेल आईडी का जो मोबाइल नंबर है उसको कैसे बदल सकते हैं। जी हाँ, आप अपने ईमेल आईडी का मोबाइल नंबर कैसे चेंज कर सकते हैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो को करते हैं शुरू। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना सेटिंग को ओपन करना है और आपको थोड़ा नीचे चले आना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको गूगल का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपके मोबाइल फ़ोन में एक से अधिक ईमेल आईडी है तो यहाँ पर आपको क्लिक करके अपनी उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है जिस ईमेल आईडी का मोबाइल नंबर आप चेंज करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर अपनी इसी वाली ईमेल आईडी का मोबाइल नंबर आपको चेंज करके दिखाऊंगा। इसके लिए इसके बाद आपको यहाँ पर मैनेज your account पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसे इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो फ्रेंड्स मान लो कि आपके मोबाइल फ़ोन में सेटिंग का ऑप्शन ना आए और फ्रेंड्स आपके मोबाइल फ़ोन में सेटिंग में गूगल ना हो तो दूसरे तरीके से कैसे यहाँ तक आ सकते हैं। दूसरे तरीके के लिए फ्रेंड्स आपको अपने जीमेल वाले ऑप्शन में जाना है, जीमेल वाले ऐप में जाना है और आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी को चूज कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे चले आना है। फ्रेंड्स यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी सारी की सारी ईमेल आईडी खुलकर आ जाती हैं। तो यहाँ से अपनी उस ईमेल आईडी को चूज करना है जिस ईमेल आईडी का मोबाइल नंबर आप बदलना चाहते हैं। तो इस तरीके से चूज करने के बाद यहाँ भी आपके सामने मैनेज your Google account का ऑप्शन आ जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फिर से आपको क्लिक कर देना है तो आप फिर से उसी तरीके के इंटरफेस पे आ जाओगे। तो फ्रेंड्स इसको इसके बाद आपको यहाँ पर पर्सनल इन्फो पर क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे चले आना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिल जाता है तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फिर से इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने पेन का ऑप्शन आ जाता है, तो आपको इस पेन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे पूछेगा पासवर्ड, तो यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी का पासवर्ड लिख देना है। अगर आप भूल गए हैं तो यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना ईमेल आईडी का पासवर्ड लिख रहा हूँ। यहाँ पर आपको पासवर्ड लिखने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने फिर से इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फिर से पेन वाले ऑप्शन पर करना है क्लिक।
जैसे फ्रेंड्स इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने अपडेट का ऑप्शन आ जाता है, अपडेट नंबर, और यहाँ से आप कैंसिल कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आप नहीं करना चाहते हो तो यहाँ से कैंसिल कर सकते हैं, अपडेट करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पर आपको करना है क्लिक। तो फ्रेंड्स इस वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर अपने उस वाले मोबाइल नंबर को इंटर कर देना है फ्रेंड्स, जिस नंबर को आप यहाँ पर लगाना चाहते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पर लिख देना है। लिखने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर फिर से आपको गेट कोड के लिए, तो यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन में एक ओटीपी जाएगा, तो आपको गेट कोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके जिस मोबाइल नंबर को यहाँ पर अभी इंटर किया है उस पर एक ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पर ओटीपी इंटर करके आपको यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स पहले हम ओटीपी लिख लेते हैं। ओटीपी लिखने के बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फ़ोन नंबर हमारा अपडेट हो चुका है, यहाँ पर लिख के आ चुका है। और फ्रेंड्स आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप अपने Gmail Id का मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। कोई हमारी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching.